Hello my lovely molecules, मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, कैसे हो तुम सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे हो और आप सबकी हेल्थ एकदम बढ़िया है। मैं हूं अनुभा गौड़, आप सबकी chemistry master teacher at VEDANTU, और आप सबका इस सेशन में बहुत सारा वेलकम करती हूँ। क्या आप सब लोग मुझे देख पा रहे हैं, मुझे सुन पा रहे हैं? Yes students, hi hi everyone, Rohit, Srinath, amazing, great बच्चों। तो स्टूडेंट्स, आज का सेशन एक ऐसा सेशन है जो आपके लिए इम्पॉर्टेंट तो है ही, बट मैं अपने इंसाइट आप लोगों के लिए लेके आई हूँ कि आपको पता ही है कि रिसेंटली NCERT अपडेट हो गई है, NCERT का सिलेबस बदल गया है, बट एनटीए की तरफ से जो नेशनल टे-, टेस्टिंग एजेंसी है जो आपका नीट का पेपर लेती है, ऐसे कोई पर्टिकुलर जवाब नहीं आया है कि हम सिलेबस चेंज करेंगे कि नहीं करेंगे, या फिर, अ, you know आपको क्या फॉलो करना चाहिए, ओल्ड या न्यू NCERT, इससे रिगार्डिंग कुछ बहुत ज़्यादा कमेंट नहीं हुआ है। बट आपको इस टाइम पे इस क्लैरिटी की बहुत ज़रूरत है कि मैम क्या प्रेफर करें, क्या फॉलो करें, क्या नई NCERT खरीद तो ली है, इससे काम चल जाएगा, चलो काम तो ठीक है, क्या ये बोर्ड्स के अला-, अलावा नीट के लिए भी super duper, you know important है कि नहीं? तो चलिए इस बारे में आपकी अनुभा मैम आपको बताएगी। स्टार्ट करें? यस बच्चों, पहले अपना एम बताओ मुझे, क्या एम है तुम्हारा नीट के एग्जाम को लेके, कितना स्कोर करना है? चैट आपके सामने है, मैं पढ़ पा रही हूँ, जल्दी से बताइए कितना स्कोर करना चाहते हैं। मतलब मेरा मानना है कंपटीशन इतना कट थ्रोट, इतना टाइट कंपटीशन हो गया है कि पेपर चाहे आसान भी आ जाए, चाहे मुश्किल भी आ जाए, थोड़ा सा मुश्किल, 650 से अगर तुम कम नंबर ला रहे हो ना, तो थोड़ा सा डाइसी सिचुएशन कैसे है, अ, अपना मन पसंदीदा कॉलेज मिलना थोड़ा सा शायद मुश्किल हो जाए। 620, 630 पे आपको कॉलेज मिल जाएगा, government college, all India quota में भी हर एक स्टेट में नहीं मिलेगा, राजस्थान में नहीं मिलेगा, हरियाणा में ओके ओके मुश्किल रहेगी, शायद केरला में भी ना मिले, तो 650 से ऊपर नंबर लाओगे तभी बात बनेगी बच्चों। हाँ, गजेंद्र जी कह रहे हैं 650 प्लस, अ, त्रिवेदी जी कह रहे हैं सीरियल जी 720 चाहिए मुझे तो, अमन जी कह रहे हैं 700 प्लस चाहिए ma'am, Fazal is also saying the same. ये हुई ना बात, 650 प्लस का क्यों एम करें, हम तो 700 प्लस का करेंगे, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे तो होता है ना, क्योंकि इस बार 700 नंबर पे भी 20 से 30 बच्चे बैठे थे।
आप समझ रहे हो, एक पर्टिकुलर यू नो नंबर पे, और उस पर भी रैंक कितनी बदल गई है, काफ़ी बदल गई है। 710 की बात कर रही थी मैं, उस थर्टी फर्स्ट से लेके फिफ्टीएथ रैंक तक के बच्चे 710 नंबर कैरी किए हुए थे। तो कंपटीशन इतना कट थ्रोट है, राइट। तो क्या हम बुक्स फॉलो करें, कैसे फॉलो करें, कौन सी NCERT यूजफुल होगी, मैं आपको प्रूफ के साथ बताऊंगी। एक बार जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, है ना, शेयर कर दो दोस्तों के साथ, उनका भी भला हो जाएगा नीट प्रिपरेशन में। एंड नए हैं तो आप प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम कंपैरिजन बताते हैं आपको अपनी पुरानी NCERT और नई NCERT का। बच्चों कोई मुझे बताएगा? I am sure आप सबको बहुत अच्छे से पता है कि जहां मैं अपनी ओल्ड NCERT की बात करूं, जो शायद मैंने भी अपने टाइम पे फॉलो की थी, उसमें केमिस्ट्री, केमिस्ट्री की बात करूं, इलेवेंथ क्लास के 14 चैप्टर थे और ट्वेल्थ क्लास में वो चैप्टर 16 थे, और अब वो कम हो गए हैं, मतलब इसमें घट के 9 चैप्टर हो गए हैं, है ना, इसमें शायद 11 हो गए हैं, 10 या 11, ठीक है, वो अभी हम देख भी लेंगे। अब न्यू NCERT में ये चेंज आने को मिला है, तो क्या नई NCERT में सारी के सारी पढ़ लूं तो पॉसिबल है 650 लाना? क्या लगता है तुम्हें? हाँ जी, यस, ऑल राइट बच्चों, आपको इस सवाल का जवाब तब मिलेगा जब आप ये समझ लें कि NCERT की इंपॉर्टेंस कितनी ज़्यादा है। तो स्टूडेंट्स, मैं उन-, मैंने उन सारे बच्चों के इंटरव्यू सुने जिन्होंने 720 में से 720 लेके आया। इस बार प्रभंजन ने एंड बोरा चक्रवर्ती जो आंध्र प्रदेश से हैं, दोनों के इंटरव्यूज देखे मैंने। दोनों ने एक बात बिल्कुल बोली कि हमने ना 8 से 9 घंटे पढ़ाई रोज़ की है इलेवेंथ क्लास से, ये हमारा डेली का शेड्यूल था। दूसरी बात, हमने NCERT इतनी ज़्यादा पढ़ी है ना कि मैं NCERT की एक एक लाइन कौन से पेज पे क्या लिखा है ये भी याद हो गया था। बच्चे पता है क्या है, बच्चे बोलते हैं कि हमने NCERT पढ़ ली, ठीक है, 2-3 बार पढ़ ली, लेकिन फिर भी जब सवाल आते हैं ना बच्चों के दिमाग में ये सवाल होता है कि यार ये सवाल NCERT में था क्या, मैंने तो कहीं नहीं देखा, कुछ तो गड़बड़ है। सेकंड वाला बोल रहा है कि नहीं नहीं NCERT में ही था। मैं कहना क्या चाहती हूँ कि जितने बच्चे होते हैं वो सब NCERT को अलग तरीके से पढ़ते हैं। शायद मैं और आप में भी कंपैरिजन होगा, हम, हम दोनों मिलके भी अलग-अलग तरीके से NCERT को पढ़ेंगे। आप नहीं देखते, आप कोई मूवी देख के आते हो, आपका परसेप्शन उस मूवी को देखने का अलग होता है, है ना, शायद मेरा परसेप्शन अलग हो। इसी तरीके से पढ़ाई को लेके है, आप किसी चीज़ से एक लिमिटेड इन्फॉर्मेशन ग्रास्प कर सकते हो, दूसरा स्टूडेंट्स कुछ और ग्रास्प करेगा, तीसरा शायद you know कोई 90% ग्रास्प कर रहा है, कोई 40%, कोई 20%, ये बिल्कुल अलग-अलग होता है। तो सबसे पहली बात अगर मैं NCERT के पर्सपेक्टिव से बात करूं बच्चों, ठीक है, कि क्या NCERT पढ़ने से, उस सवाल पे बाद में जाएंगे जाएंगे कि क्या NCERT पढ़ने से काम चल जाएगा, है ना, NCERT पढ़ ली तो सब सब सॉर्टेड है। अगर मैं आपको बोलूं हाँ भी और ना भी, तो आप बोलेंगे मैम कंफ्यूज कर रहे हो। यस, अगर मैं बोलूं हाँ भी और ना भी तो मैं कंफ्यूज करूंगी ना। मैं बोलती हूँ हाँ। हाँ क्यों? कि अगर तुमने NCERT की लाइन बाय लाइन डिकोड करी है तो ये बिल्कुल पॉसिबल है बच्चों, लाइन बाय लाइन डिकोड। अब मैं बोलूंगी ना, क्यों? क्योंकि इतना आसान नहीं है, इतना आसान नहीं है। क्यों इतना आसान क्यों नहीं है? जैसा मैंने बताया भाई, हम अलग-अलग तरीके से इंफॉर्मेशन को ग्रास्प करते हैं। मेरे को जो समझ में आया हो सकता है किसी और बच्चे को समझ में ना आए। मुझे जो इन्फॉर्मेशन छुपी हुई मिल गई किसी एक लाइन में, हो सकता है तुम्हें ना मिले वो। तो NCERT पढ़ने का अलग-अलग तरीका है। तो मैम सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन ये है, कुछ टिप्स मैं तुम्हें बता रही हूँ, सबसे पहले तो वो फॉलो करनी है, ठीक है। और वो टिप्स क्या है बच्चों, जब भी आप पढ़ाई करें, एक एक लाइन पढ़ाई कर रहे हैं मान लो, हो सकता है आपको पहली बार में सब कुछ नहीं याद आएगा, ये बात अपने दिमाग में बिठा के चलनी है। जब आप उसी NCERT को ये एम रखेंगे कि इलेवेंथ में मुझे कम से कम अपनी NCERT 10 बार तो पढ़नी ही पढ़नी है, ट्वेल्थ में आएंगे तो ट्वेल्थ में भी ये एम रखेंगे कि 10 बार तो पढ़नी ही पढ़नी है और इलेवेंथ को भी रिवाइज करना है साथ में। पहली बार में आधी चीजें याद रहेगी 50%, दूसरी बार में 60% याद रहेगी, तीसरी बार में 70%, तब जाके 100% कभी नहीं पहुंचता, बट आप क्लोज इनफ 95, 98% याद रख पाएंगे, ठीक है। पर क्या याद रखने से हो जाएगा मैम? नहीं, जब तक आप अपनी एनालिटिकल थिंकिंग को नहीं जगाएंगे ना तब तक नहीं होगा। अगर आपने अपनी एनालिटिकल थिंकिंग को नहीं जगाया तो नहीं होगा। मतलब जब तक तुमने क्यों, वाई, काय को पूछना शुरू नहीं किया, जब तक तुमने खुद से सवाल बनाने नहीं शुरू किए तब तक नहीं होगा। मान लो तुमने NCERT खोली, तुम बोल रहे हो अच्छा यार इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का ना मैं ये लाइन पढ़ रही हूँ, ठीक है, इसमें से मुझे लगता है वो बॉन्डिंग से रिलेटेड सवाल बना सकता है, मुझे ऐसा लगता है कि इसमें से ये बॉन्ड अलग है, इसमें ये अलग है, एग्जाम्पल में इससे सवाल बन सकता है। अरे ये जो थ्योरी का पार्ट गिवन है ना, इसमें तो अलग-अलग तरीके के आइसोमर्स छुपे हैं, उनकी नेमिंग भी छुपी है, उनके टाइप भी छुपा है, यहाँ से भी सवाल बन सकता है। आप समझ रहे हो? क्योंकि साल दर साल क्या हो रहा है बच्चों, NCERT का पेपर पैटर्न बदल रहा है। NCERT का पेपर पैटर्न का मतलब जब एनटीए पेपर सेट करता है, पहले की तरह नहीं सेट करता। पहले सवाल पूछे जाते थे सिंप्लीफाइड मैनर में, अब अप्रोच बहुत ही एनालिटिकल और कॉम्पिटेंसी बेस्ड हो गई है। अब वो आपको जज करेगा कि आपके कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी कितनी है, एक सवाल में मल्टीपल कॉन्सेप्ट यूज करेगा, ठीक है। असर्शन रीजनिंग के सवाल पूछेगा कि अगर तुम्हें समझ में आए तो ही तुम आंसर कर पाओगे। केस बना बना के सवाल बना के देगा कि अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ तो नहीं कर पाओगे। तो मैं बता दूं, सिर्फ NCERT पढ़ना इज नॉट द सोल्यूशन. आपके जो 720 में से 720 लेके आए वो भी बता चुके हैं कि नई पुरानी छोड़ो, पहले ये बात क्लियर कर लो। ठीक है, पेपर 90% NCERT में से आया था, बट वो 90% किससे आप अच्छा स्कोर कर पाओगे नीट में, लेकिन अपना ड्रीम कॉलेज नहीं हासिल कर पाओगे। वो तब होगा जब आप 90 से 99% से 100% पहुंचे। और ये जो 10% का गैप है आप कैसे पूरा करोगे? जब आप में वो एनालिटिकल थिंकिंग की एबिलिटी आ गई कि आप रोज पढ़ाई कर रहे हैं। मेरा एम है नाइन्थ क्लास से कि मैं 9 से 10 घंटा अपनी दिनचर्या को दूं। मैं बोर हो सकता हूं, मैं बोर हो सकती हूँ, बट मेरा एम, मेरा मोटिवेशन जो है उससे काफ़ी बड़ा है। ठीक है, ये बात सही। तो मैं आपको ये बताती हूँ कि कैसे सवाल पूछे गए हैं, एक बार देख लो। ठीक है, प्रूफ के साथ बताती हूँ, देखो कैसे सवाल पूछे गए हैं, राइट। ये देखो फिजिकल केमिस्ट्री का एक सवाल उठाया हुआ है। बच्चों को लगता है कि जहां बारी आती है फिजिकल केमिस्ट्री की या फिजिक्स की तो वहां पे न्यूमेरिकल लगाना इज द सोल्यूशन। ये सेकेंड चैप्टर है इलेवेंथ क्लास का, स्ट्रक्चर ऑफ एटम, वहां की इंफॉर्मेशन से छुपा हुआ सवाल पूछा था। इसके क्या होता है, atom is the ultimate matter of particle. ठीक है, यहाँ पे आइसोटोप्स के बारे में दिया था। उन सारी स्टेटमेंट से इसने सवाल बनाया, सारी स्टेटमेंट से सवाल बनाया जो नीट 2023 में आया था। तो even theory is important, don't जज, कॉमन सिनेरियो के बेस पे जज करना बंद कर दो कि भाई इसमें से तो ना न्यूमेरिकल्स आते हैं, इसमें से तो ना बस थ्योरी पढ़ने की जरूरत नहीं है। Even those parts are also very important, उसमें से भी तुम्हें थ्योरी पढ़नी है क्योंकि ऐसे सवाल पूछे जाएंगे। यानी कि आपको एक मार्कर लेके बैठना है, साथ साथ मार्क करना है, पूरी NCERT नहीं मार्क करनी है, लेकिन लगे कि हाँ ये इंपॉर्टेंट है, इससे सवाल बनता है, थोड़ा सा मार्क करके नोटबुक में सवाल बनाओ। आप NCERT पढ़ रहे हो लेकिन साथ में एक और नोटबुक बना रहे हो जिसमें आप खुद क्वेश्चन लिख रहे हो। आपको पता है वैसे किताब आती है NCERT at your finger prints, finger tips, इस पे क्या होगा, वो खुद से सवाल तो बना के देगी, लेकिन आपको खुद से भी आना चाहिए, क्योंकि इसमें क्या आप खुद से सवाल कर रहे हो और वो तभी क्लियर होगा जब आपने कॉन्सेप्ट पढ़ लिया हो। आप खुद एक चैप्टर के कम से कम ऐसे 200 सवाल बना लेंगे और ये आपकी असली जीत होगी। ठीक है, तो वो जब प्रभंजन से बात हुई इंटरव्यू पे मैंने जो देखा तो वो यही बोला था कि जब भी मैं कोई कॉन्सेप्ट पढ़ता था ना तो मैं साथ साथ पुराने साल के सवाल लगाता था। तो ये दूसरी टेक्निक है बच्चों उस गैप को पार करने की। आप साढ़े पाँच सौ नंबर लेके आ रहे हैं, शायद आसान हो, मतलब फिर भी पहुंच जाओ, 580 तक पहुंच जाओ। साढ़े छः सौ पार करने के लिए NCERT को बहुत ही प्यार से पढ़ना पड़ेगा, NCERT से प्यार करना पड़ेगा तुम्हें। ठीक है, और कॉन्सेप्ट को बहुत डिटेल तरीके से पढ़ के सवाल खुद से बना बना के लिखने पड़ेंगे और साथ साथ में पुराने साल के पेपर मैच करो। आपकी बुक आती है मेरे पास भी है, रुको मैं आपको दिखाती हूँ। I also have this book.
ये देखो 35 इयर्स टॉपिक वाइज सॉल्यूशंस, ठीक है। आप ये बुक खरीद सकते हो, एमटीजी पब्लिकेशन की किताब है, हर एक टॉपिक से सवाल है इसके, वो टॉपिक वाइज सवाल दे रहा है आपको, वो ये नहीं कह रहा कि मैं आपके लिए पूरा पेपर सेट कर रहा हूँ, मैं आपके लिए बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ केमिस्ट्री, इसके क्या सवाल हैं, कौन से टॉपिक के कैसे सवाल हैं, वो उसी तरीके से सवाल बना के दे रहा है। तो तुमने सात सात पुराने साल के सवाल लगा लिए, ठीक है। और उन्होंने बोला कि हम हर एक हफ्ते मॉक टेस्ट देते थे, हर एक हफ्ते जितना भी सिलेबस हुआ उससे टेस्ट देते थे। तो ये तीन चीज़ें करनी ज़रूरी है, सिर्फ NCERT से नहीं होगा बच्चों, नहीं होगा। प्लीज़ ट्राई एंड अंडरस्टैंड। उससे पढ़ने से आप जब तक अपने आप को चैलेंज नहीं करोगे नहीं होगा। देखो फिजिकल केमिस्ट्री का ये सवाल आया हुआ है और ये बॉक्स में जो छुपी हुई इन्फॉर्मेशन थी ना कि भाई, अ, बैलेंसिंग कैसे करते हैं मेथड के थ्रू, वहां से आया हुआ सवाल है। यस, और सवाल आपको मैं दिखाती हूँ। फिजिकल केमिस्ट्री छोड़िए, अब इनऑर्गेनिक पे आते हैं। ये NCERT में ना ऐसे बॉक्स बना के बहुत सारे स्ट्रक्चर दी हुई थी, स्ट्रक्चर पे बेस सवाल पूछा है कि इसके स्ट्रक्चर में कितने सल्फर और OH वाले बॉन्ड है, कितने सल्फर ऑक्सीजन वाले बॉन्ड है, कितने SOS bond है, ठीक है। ये देखो, ये NCERT का इनटेक सवाल है, सिर्फ ये नहीं उसी लाइनों से सवाल बनेगा, ये इनटेक सवाल है। ये सवाल दिया हुआ था 9.31, कौन सा सबसे स्टेबल कॉम्प्लेक्स है, सीधा NCERT से उठाया हुआ सवाल था। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का दिखाती हूँ तुम्हें, ये, ये देखो, ये भी NCERT का खुद का सवाल है, मतलब उसका खुद का दिया हुआ सवाल है, इससे इसके साथ रिएक्ट किया, मैकेनिज्म, कौन सा प्रोडक्ट बनेगा, सेम उसी पे सवाल हमसे पूछा गया था अल्कोहल, फिनॉल एंड ईथर से। ये देखो, ये भी NCERT का सवाल है, give the major product that are form by heating each of the following with HI, example 7.7, आप अपनी NCERT खोल के देख लेना, और ये सवाल आया हुआ है पेपर में, राइट। सीधा सीधा सवाल यहाँ पे आया हुआ है, identify product A and B. मैं कहना क्या चाहती हूँ, yes NCERT super super important, yes NCERT will bring the bad, bring the gap कि आप वो 90% आराम से पार कर लोगे, लेकिन उस 10% के लिए आपको खुद से एक्स्ट्रा स्टेप लेने पड़ेंगे, जो स्टेप्स मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, जो आपको फॉलो करने हैं, ठीक है। हर एक हफ्ते मॉक टेस्ट देना है, बोर लगेगा बट ज़रूर करना है। एग्जाम टाइम से दो मह-, तीन महीने पहले उस टेस्ट की फ्रीक्वेंसी बढ़ा देनी है, ठीक है। उस टेस्ट की फ्रीक्वेंसी हफ्ते में 2 बार होनी चाहिए, राइट। ये करना ही करना है। अगर आपको छः सात सौ नंबर लेके आने हैं, 720 नंबर लेके आने हैं। अब बात आती है कि अगर नई NCERT कर लें तो काम चल जाएगा। आपने बोल दिया कि हाँ भाई 90% काम चल जाएगा, बट बच्चों एनटीए से जो नोटिफिकेशन अभी तक आया ना, उसके हिसाब से अभी तक कोई चेंजेस नहीं है, पुराना सिलेबस ही हम फॉलो कर रहे हैं।
तो हम क्या करेंगे ना, जितना नया सिलेबस है वो तो हम अपने टिप्स पे रख ही रख लेंगे, कोई भी चीज़ नहीं भूलेंगे। जब वो ख़त्म हो गया तब हम ओल्ड NCERT के चैप्टर्स भी पढ़ेंगे, क्योंकि आप चाहे उनमें से सवाल चूज कर सको, है ना, लेकिन वो सवाल आएंगे ज़रूर। नहीं करेंगे तो शायद आपका स्कोर 550 आ जाए, बट वो आप 650 के ऊपर नहीं लेके आ पाओगे। ये देखो, मैं सिलेबस को कंपेयर करा देती हूँ। ये आपका नया सिलेबस है NCERT का। बेसिक कॉन्सेप्ट है, स्ट्रक्चर ऑफ एटम है, पीरियोडिसिटी है, केमिकल बॉन्डिंग है, थर्मोडायनेमिक्स है, इक्विलिब्रियम है, रेडॉक्स है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, जीओसी है जो मैं अभी पढ़ा रही हूँ, हाइड्रोकार्बन है, 9 चैप्टर। मेरे टाइम पे 14 चैप्टर हुआ करते थे। Environmental chemistry, P block, S block, hydrogen, ये अब तुम्हारे सिलेबस का हिस्सा नहीं है। स्टेट्स ऑफ मैटर भी हटा दिया है। क्या इनको छोड़ देना चाहिए? क्या नई NCERT फॉलो करनी चाहिए? मैं बोल रही हूँ छोड़ो मत, तुम एक काम करो, पहले ये सारे चैप्टर पूरे कर लो, ये सारे के सारे चैप्टर तुम अपने टिप्स पे कर लो। जब ये हो जाए उसके बाद इन चैप्टर्स पे पढ़ो, ठीक है। NCERT टीचर्स की ओल्ड वीडियोस, आपके पास ये गैप है, आप इससे इसको कवर कर लो, राइट। क्योंकि बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जो इसके अंदर भी ऐड हुए हैं and you should not miss it. Class twelfth की बात करूं, आपके पास 10 चैप्टर बाकी हैं, मेरे टाइम पे 16 हुआ करते थे। Solution, electro, electrochemistry, kinetics, D and F block, coordination, haloalkane, haloarene, ये मैं अभी पढ़ा रही हूँ। Alcohol, phenol, ether, aldehyde, ketone, carboxylic acid, amine and biomolecules, 10 chapter हैं, पहले 16 हुआ करते थे। Chemistry in everyday life, polymers, biomolecules, ये हटा दिया तुम्हारे सिलेबस से, ठीक है। इसमें सिर्फ अमीन्स छोड़ा है, बाकी सब चीजें हटा दी है। सरफेस केमिस्ट्री हटा दी है, general principle and process of isolation हटा दिया है। अगेन इन 10 चैप्टर को टिप्स पे कर लो, सब कर लो, 100% पक्का होना चाहिए कि इसमें छोटी सी भी गलती नहीं हो। आप समझ रहे हो? इनको करो 100% पक्का कि इसमें से तो इस पेज के इस पे कौन सी लाइन से क्या सवाल बनता है ये भी तुम्हें पता हो। ये सब हो जाए तो मैं तुम्हें बता दूं, ए सेक्शन बी सेक्शन हर एक सब्जेक्ट में ऐसे आएगा आपके नीट के पेपर में। जैसे केमिस्ट्री की बात करूं, section A section B, section A में 15 सवाल होंगे, बाकी के सवाल जो होंगे वो कौन से सेक्शन में होंगे, सेक्शन बी में होंगे। सेक्शन बी में आपके पास चॉइस होगी कि आप 5 सवाल छोड़ सकते हो। तो हाँ, बाकी के चैप्टर कर लो, ये 100% पक्का कर लो, ये 95% पक्का कर लो कि तुम स्टिल चूज कर सको अगर तुम्हें वहां पे पहुंचना है तो। और इसलिए इन सब चीजों को बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, ठीक है बच्चों, क्योंकि बहुत सारे नए नए टॉपिक्स ऐड किए। तो now you remember you have to change your approach. 650 से अबव लेके आना अब काम नहीं चलाएगा, अब आपको 680 लाना पड़ेगा, आपको, अ, 700 लेके आना पड़ेगा। उसके लिए कैसे अप्रोच बदलोगे? एनालिटिकल थिंकिंग को डेवलप करोगे, खुद से सवाल बनाओगे, अलग से एक नोटबुक मेंटेन करोगे, जब भी NCERT पढ़ोगे टीचर की वीडियो खुद से सवाल बनाओगे, एक चैप्टर के कम से कम 200 सवाल बनाने हैं, NCERT at your finger tip साथ में लेके बैठना है, सवाल कंपेयर करने हैं, और जब भी टॉपिक पूरा हो जाए साथ में पुराने साल के सवाल साथ साथ लगाने, कल का वेट मत करो।
पेपर से पहले आने का वेट मत करो, ठीक है? आलस त्याग दो, कम से कम तुम्हें नौ दस घंटा पढ़ाई करनी पड़ेगी, क्योंकि नीट का पेपर आसान आता है लेकिन कंपटीशन तगड़ा है बॉस, बहुत तगड़ा है। तो पहले ये ये खत्म हो जाए, उसके बाद आपको ये भी फॉलो करना चाहिए। मैं डेफिनेटली ये बोलूँगी आपको, यस, छोड़ना नहीं है दोनों को। हाँ जी, अर्पित बोल रहे हैं वो भी ये सब फॉलो कर रहे हैं। इलेवेंथ के सेशन बेटा हो गए आयुषी, ये स्टार्टिंग विद ऑर्गेनिक फर्स्ट। कोई पर्टिकुलर और चैप्टर की डिमांड है मुझे ज़रूर बताना। आई होप ये वीडियो आपको बहुत हेल्प की होगी। मेरा आपको एक क्लियर पर्सपेक्टिव था देना, आई होप मैंने दे दिया है, जो आपकी तैयारी में आपकी बहुत हेल्प करेगा। अगर ऐसा है तो प्लीज़ एक थम्स अप दे दो, वीडियो को ज़रूर शेयर कर देना बिना किसी हिचकिचाहट के साथ, लाइक ज़रूर दबा के जाना, एंड अगर लगे चैनल भला कर सकता है, मैं तैयार हूँ। आपकी बायो वाली मैम अमृता मैम तैयार है, फिजिक्स टीचर आने ही वाले हैं, हमारी आर्मी तैयार है आपकी हेल्प करने के लिए, ठीक है? तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, कमेंट करके बताना कैसा लगा, कोई और वीडियो की डिमांड हो वो भी बताना, मैं कमेंट्स पढ़ती हूँ आपके और रिप्लाई करने की कोशिश भी करती हूँ चैनल के थ्रू। तो मिलते हैं बहुत जल्दी, तब तक के लिए बाय, टेक केयर बच्चों, हस्ता ला विस्ता। एंड।